वहीं कारगिल की लड़ाई में अहम भूमिका निभाने वाले वायुसेना के मिग 27 लड़ाकू विमान की आज रिटायर कर दिया गया। तीन दशक से ज्यादा समय की सेवा के बाद सात विमानों के अपने स्क्वाड्रन को जोधपुर एयरबेस से वायुसेना ने आज विदाई दी। भारतीय वायुसेना के बेड़े में उन्नीस सौ पचासी में इन विमानों को शामिल किया गया था। रक्षा मंत्रालय ने मिग 27 को लेकर कहा कि इन एयरक्राफ्ट्स ने युद्ध काल हो या फिर शांति का दौर, भारत के लिए अहम भूमिका दी है। कारगिल की जंग में इन फाइटर जेट्स ने दुश्मन के ठिकानों पर रॉकेट और बम बरसाए थे। तो वहीं मिग 27 के रिटायर होने के बाद रक्षा मंत्रालय ने कहा कि इस बेड़े ने ऐतिहासिक कारगिल युद्ध के दौरान गौरव हासिल किया था, जब इसने दुश्मन के ठिकानों पर रॉकेट और बम सटीकता से गिराए थे। मिग 27 ने ऑपरेशन पराक्रम में भी सक्रिय भूमिका निभाई थी।